Hi guys, welcome back to my channel. I am Ekta और आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ meesho jewellery haul under 300 rupees. एक शायद 400 के आसपास है या फिर 300 से थोड़ा सा ही ऊपर है उसका प्राइस। बाकी सारे के सारे 300 से नीचे के हैं और सारे के सारे बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल हैं, गुड क्वालिटी के हैं, क्योंकि मैंने क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है आपके लिए। तो ये मैंने चुन चुन के निकाले हैं meesho से, जो कि आपको ज़रूर ट्राई करने चाहिए अगर आप jewellery लवर हो। तो चलिए विदाउट एनी ब्लैबरिंग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बगल में छोटी सी बेल बटन होगी, उसको भी हिट कर देना ताकि मेरी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। ये वीडियो अच्छी लगे, थोड़ी सी हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर सकते हैं आप। एंड चलिए let's get started. First जो jewellery पीस है गाइस, वो मैंने एक सेट मंगाया था, तो इसमें तीन रिंग्स का सेट आया है पूरा और कुछ इस तरीके के प्लास्टिक के डब्बे में आई थी। तो प्लास्टिक के बॉक्स तो मुझे वैसे भी सही लगते हैं, आप स्टोर करके कुछ और भी चीज़ें रख सकते हो इसमें, या फिर अपनी खुद की jewellery भी। उसके बाद आपको ये तीन रिंग्स मिलती हैं जो कि ऐसे पॉलिथीन में आपको मिलेंगी। So these are AD rings. और मैं स्क्रॉल कर रही थी ना जब अपना होम पेज, तभी आ गई थी। मेरा इनका लेने का कोई मूड नहीं था, लेकिन ये इतनी ज़्यादा सुंदर लग रही थी तो मैंने कहा चलो ले ही लेते हैं। और मेरे पास ये ना एडी jewellery बहुत कम है, मेरे पास ऑक्सीडाइज jewellery ज़्यादा मिलेगी, kundan jewellery मिलेगी, लेकिन एडी की jewellery मुझे बहुत कम अच्छी लगती है। लेकिन मुझे ये काफ़ी ज़्यादा डिसेंट सी लगी मेरे हिसाब की। So these are the rings and you can see इस पे जो ये एडी का काम हुआ है, these look very very beautiful. आप चाहें तो इनको एक एक करके पहन सकते हैं, किसी भी फंक्शन में एक पहनना है, दो पहनना है, या फिर तीनों एक साथ पहनना है, कैसे भी पहन सकते हैं। और you can see कि एक में थोड़ा रेड वाला टच दे रखा है, एक में थोड़ा येलो वाला टच दे रखा है, और जो बीच वाली रिंग है ये पूरी राइमस्टोन वाली है एंड ये एडजस्टेबल भी हैं, तो आपकी फिंगर का साइज़ कोई भी हो ये सबको आ जाएंगी। सो, कुछ इस तरीके से ये हाथ में लगती हैं गाइस। आप दो डाल सकते हो हाथों में या फिर ऐसे सिंगल करके भी डाल सकते हो। तो मुझे इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी प्राइस के हिसाब से, जितना प्राइस मैंने इन तीनों रिंग्स के लिए पे किया है। अगर ऐसी रिंग्स आपको पसंद हैं तो आप ज़रूर ये खरीद सकते हैं, इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। जितने भी सारे प्रोडक्ट्स मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ आपके साथ, सबके लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो मेक श्योर आप ज़रूर चेक कर लें। उसके बाद सेकंड आइटम है बैंगल्स, और वो कुछ इस तरीके के बॉक्स में आए थे। ये बैंगल्स बहुत बहुत ज़्यादा प्रिटी हैं। अगर आपको सिल्वर या सिल्वर ऑक्सीडाइज jewellery का शौक है ना मेरी तरह, आपको ये वाले बैंगल्स बहुत पसंद आएंगे। So these are the bangles और you can see कि इसमें बीच बीच में जो स्टोन्स लगे हुए हैं पिंक कलर के और ग्रीन कलर के। तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। मेरे पास ऐसे बैंगल्स बिल्कुल भी नहीं थे, काफ़ी ज़्यादा स्टडी हैं। जितना प्राइस मैंने इनका पे किया है उसके हिसाब से तो गाइस इनकी क्वालिटी ऑसम है। और आप चाहें तो एक एक हाथ में डाल सकते हैं एक एक कंगन। मुझे ऐसे कड़े बहुत ज़्यादा पसंद हैं, थोड़े यूनिक से हैं, इनकी डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्वालिटी बहुत अमेजिंग है, तो you should definitely try this out. उसके बाद मैंने एक कुंदन का सेट लिया है। ये एक नेकलेस सेट है। ऐसा सेट जो है वो मैं काफ़ी टाइम से देख रही थी। ये ही थोड़ा सा एक्सपेंसिव है पूरे हॉल में, बाकी नहीं है, क्योंकि ये एक नेकलेस सेट है गाइज। इसमें आपको इयररिंग्स भी मिल रहे हैं, साथ में पूरा गले का सेट भी मिल रहा है। तो ये कुछ इस तरीके का कार्डबोर्ड बॉक्स में आया था। पर्सनली मुझे ये बॉक्स बिल्कुल पसंद नहीं आया। जिस हिसाब से मैंने इसके पैसे पे किए हैं, अच्छे से प्लास्टिक बॉक्स में इनको डाल के ये वाला jewellery सेट देना चाहिए था। जैसे ये प्लास्टिक का बॉक्स है तो एटलीस्ट आप नेकलेस सेट तो एक्सपेक्ट करते ही हो कि इस तरीके से आगे फिर टूटने का भी डर रहता है, लेकिन लकीली इसको कुछ हुआ नहीं। And this is the kundan set guys. ये उसका नेकलेस है, ये चोकर सेट है वैसे तो। एंड ऐसे नेकलेस सेट गाइस बहुत बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं आजकल, तो मुझे ऐसा नेकलेस सेट ज़रूर चाहिए था अपने लिए। और साथ में ये इयररिंग्स मिलते हैं, इयररिंग्स भी काफ़ी क्यूट से हैं। आप इनको चाहे तो अलग से भी पहन सकते हैं साड़ी वगैरह के साथ में, या फिर आप ये पूरा नेकलेस सेट पहन सकते हैं, या फिर इस नेकलेस को खाली पहन सकते हैं। किसी भी तरीके से आप वेयर कर सकते हैं, ये तो टोटली आप पे डिपेंड करता है। लेकिन इसकी क्वालिटी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी है। सिर्फ यही है जो 300 से ऊपर का है जिसकी मैं बात कर रही थी, बाकी सब 300 से नीचे के हैं। एंड जितना प्राइस मैंने इसका पे किया है इसकी क्वालिटी के हिसाब से मस्त है गाइस, ख़रीद लो, जल्दी से ख़रीद लो। जब मैंने ये ऑर्डर किया था ना meesho से, तो मुझे काफ़ी डर लग रहा था। मुझे लग रहा था पता नहीं कैसा आएगा, डिफेक्टिव ना आ जाए, फिर रिटर्न करना पड़ेगा, एक्सचेंज करना पड़ेगा, ये होगा वो होगा। लेकिन लकीली इसको कुछ भी नहीं हुआ और ये बिल्कुल ठीक ठाक कंडीशन में आया है। बस I have problem with this box. किसी ढंग के बॉक्स में तो भेजते कम से कम, तो रखने में प्रॉब्लम नहीं होती। नेक्स्ट आइटम मैंने ये इयररिंग्स लिए हैं guys, and look at these earrings, these are very very beautiful. जो इस पे एलिफेंट वाला डिज़ाइन बना हुआ है ना, बस वो ही मेरे को इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था। ये इतने हैवी भी नहीं है, लाइट वेट हैं और इनकी क्वालिटी भी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी है। वैसे ऐसे जो इयररिंग्स हैं आपको सरोजिनी नगर मार्केट में पचास रुपए के, साठ रुपए के भी मिल जाएंगे आराम से। मुझे तो नहीं मिले, मैं जब गई थी मैंने ये इयररिंग्स देखे थे तो मुझको डेढ़ सौ रुपये कोट किया था भैया ने और वो कम ही नहीं कर रहे थे। लेकिन meesho पे तो एटलीस्ट कम में ही मिल रहा है ये। एंड अगर आपको jewellery पसंद है ऐसी सिल्वर ऑक्सीडाइज तो आप तो खरीद ही लो। अब आ जाते हैं लास्ट आइटम पे गाइस। तो लास्ट मेरा जो jewellery आइटम है वो है ये इयररिंग्स जो मैंने वियर कर रखे हैं and I love these earrings. मतलब सबसे पहले मैंने कोई jewellery ऑर्डर की थी ना meesho से, तो वो यही की थी और इसको देखने के बाद, इसकी क्वालिटी देखने के बाद मैंने फिर ये सारी चीज़ें ऑर्डर किया और मैंने सोचा चलो एक jewellery haul भी कर देते हैं आपके साथ। मैं इनको कितनी बार पहन चुकी हूँ। मैंने तो इस पे पर्टिकुलर एक रील भी डाली हुई है INSTAGRAM पे जिस पे कि हंड्रेड के से ऊपर व्यूज़ तो हो ही चुके हैं। सो, लोगों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आया। कुछ लोग बोल रहे थे कि साठ में भी मिल जाते हैं, हमारे ये मार्केट में पचास रुपये में मिल जाते हैं। तो गाइस आपके मार्केट में मिल जाते होंगे, लेकिन ये इयररिंग्स उन लोगों के लिए है जिनको एक्सेसिबल नहीं है, क्योंकि मुझे भी नहीं मिलते मेरी मार्केट में ऐसे ये पचास रुपये के, साठ रुपये के इयररिंग्स। काफ़ी लाइट वेट हैं, इनका साइज़ देख के आप ये मत जाना कि बहुत ज़्यादा हैवी होंगे, लाइट वेट हैं। और जो ब्लैक अलॉय मेटल होता है ना, उसके इयररिंग्स हैं ये। एंड I love these jhumkas. अगर आपको ऐसे बड़े-बड़े इयररिंग्स पसंद है ना, you should go for these earrings. बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है इनकी, हंड्रेड परसेंट आपको ले लेने चाहिए। इस तरीके के प्लास्टिक बॉक्स में ये आए थे। इनकी जितनी तारीफ़ करो ना उतनी कम है, सच बता रही हूँ। And yes, and that completes my haul. These were all the items जो कि मैंने meesho से ख़रीदे हैं। सबके लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे in case if you want to buy any of these items, तो आप जाके खरीद सकते हैं उस लिंक पे जाके, ठीक है। और अगर ये वीडियो अच्छी लगती है, थोड़ी सी हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर सकते हैं आप, और प्लीज़ बता देना अपने आइडियाज़ कि आप आगे meesho से और कौन-कौन से हॉल देखना चाहते हैं और इन जनरल भी, तो मैं ज़रूर वो आगे आपके लिए लेकर आऊँगी। और अगर आपको ऐसे jewellery haul भी पसंद है ना, तो वो भी बता देना कमेंट करके, ज़रूर मैं आपके लिए आगे बनाऊँगी। एंड या आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए good bye, take care, love you.